पतासान के रिकेट इम भारत कई है बारत जाना चाहिए था भी खुर्वा रहा है वो अपनी है जांता है बड़ी बेस्टिखर आइए नहीं जाना चाहिए तो फ्रॉषड है इंडिया वाले ऑले बिल्कुल उप्रोड कैसे है आप पाकिसान ही है इंडिया को स्पॉट क्यों तो कामी है यह पाकिसानों के कि लड़ाना हुआ हुआ है हुआ है लाया है तो एलाने पैसा है that आप देख रहे हैं नेशनब्रोग पाकिस्तान की कुछ लड़कियों का आपको हम इंटर्वी दिखाते हैं जिसमें वो यह कह रही है कि भारत हमेशा चांस ढूंडता रहता है किस तरीके से पाकिस्तान की बेस्ति की जाए पहले आप इनका वीडियो देखिए फिर हम बात करत चाहिए बिटू के बात ही कि इसके बारे में वीडियो है निम्रा आहमात का रखिस्तान की बारत गई भारत जाना चाहिए था बिल्कुल नहीं इंडिया तो इंडिया वाले बिल्कुल कैसे बस हम हम अच्छे नहीं लगते हैं अगर उनके खिलाडी तो पूरी दुनिया को अच्छे लगते ना उनका खेल तो पूरी दुनिया बहार में जाएंगे तो अगर हम उनकी परफॉर्मेंस की बात करते भारती प्लेयर्स की तो क्या कहती है आपके ऐसी थी प्रफॉर्मन्स ने दी फिर वो जीते कैसे बर अनके साथ गलक्त उनकी सब्सक्राइब करें को जीद कि हमारे नसीब में जो लिखे वो जगाइसे तोड़ी होते मेहनत लगती है मेनत तो की हमारे प्लेयर्स ने लेकिन अधिया आप लिखने की लड़ाना ये इंडिया कर रहे है जै मिल्कुल मुझे बताए मैं एक वीडियो देख रहे थी अभी रिसेंटली अफगानिस है इसदानिस्तान कि जो प्लेइर्स है वू स्पेशल मीटिंग करें सेरीबरेशन करने करने गए हैं इंडिया के प्लेइर्स के साहां कि साथ एक Μुस्लिम कंट्री को नवन कम झाद रिलेशन्चिफ क्पुरने चाहीं है अगर तो जब कोते हैं? इतनी बनाई विया अफगानिस्तान जब जीता था तो उन्होंने भारत का जंडाल उहरा दिया था शेर होता है उनको डर लगता है इसलिए उसके साथ आते हैं सब को सब के साथ हैं हम अकेले ही जाता है। तो भारत सब के साथ आता है दो चैनल इस तो लोग इसे डरते हैं अमाइगाइगाट होगा अफगानिस्तान खुद उनके नाले लगाते हैं ईतना बेज़द हमें कराया हूं पाकृसान जूद में पाकिछा शूर्ब तो अब दो अब ये वापिस आते हैं तो क्या करें वैसे हैं है आप में वाइच सवाल पुछते हूं और फिर एंगे तो वेलकम कैसा डिजर्व करते हैं बोलना नहीं जारी में आप बोले जूतियों से अंडों से कैसा अंडों से अंडों से उस पर पैसे खर्च हो जाएंगे हम गड़ लेंगे विस्ति तो फील होए तो कि हमें भी विसूस हुई है विल्कुल ठीक है अपने बढ़ाई बढ़ाई सब छोड़ के मैच देख रहे थ इंडिया वर्सेश पाकिस्तान बिल्कुल साइट हैंक्यू सो माच था टीवी तोड़ते हैं भारत के साथ मैच होता तब भी ऐसा लगता अफगानिस्तान तो शर्बर तीम हैं हमारी नजर में उनसे आप हार गये थे वह जस्त बस एक गेम है हार जीत होती है पिर इंडिया स माताम होती है तो हमें दिल से जो है ना अंसु निकलते हैं लगते हैं लैकिन बचबूरी है क्टेश है अच्छाला कभी हम जीतेंगे जीतेंगे और हमेशा के लिए जीतेंगे काण लेकर आएँगे अबम एक वीडियो देख रही थी इस वीडियो में यह मैं आपको दिखा भी देती हूं कि राशिद खान जो के अफगानिस्तान के काफी जो प्लियर्स है वो इर्फान पठान के घर में गए है सेलिबरेशन करने मीटिंग करने इसके लब सचिंट अंडूल करने ट्रेनिंग दी है अफगानिस्तान को क्या बोलते हैं इस बारे में कि इनकी आपस में बहुत जादा बनती है वीडियो देखिएगा यह राशिद खान है पकड़ने और यह गए है इर्फान पठान के घर अफगानिस्तान की टीम गई है सेलिबरेशन के लिए मीटिंग के लिए जी वह असल में बच प्यार भी तो है ना और प्यार दिखाना भी है ठीक है है तो मुसल्मान तो मुसल्मान मुसल्मान की बड़ी कदर करता है बर लेकिन इंडिया ने इनको बहुत स्पोर्टिंग की ज़्यू और इनको इस वज़ेंसे भी साथ प्रोटोगोल और साथ एंटरेंटमर भी दो गरना है इवांठो दिखाना है कि हम लोग है है और आप लोगे हो और सादि सेलीब्रेशन करके यह भारत यसे ट्रेनिंगा असल करके उन्हें उन्हेंदेसल करनी है हमारी भारत के साद लगती है नここ पता है कुछ कश्मीर की वहाँ से भी है हमारे तो जर्थ रहा खांय कि लगती नहीं हमारी तो लाइव करते हैं तो हमें बहुत से ऐसे स्टायल दिखाते हैं बड़े बड़ी लुक्स दिखाते हैं अहला कि हमारे तो ने बरिंग कंट्री लेकिन फिर भी पता नहीं शायद हमसे उन्होंने कुछ लेना है कि जो हमसे इस्ता का वो करते हैं जाहिए कोई उनके दिल में कोई होगी यहां कुछ कहना चाहते हैं लेकिन हमने यह जी फूरी दूनिया आप यह वर्ड़ कंदर आने वाले तो आप यह कहते थे ठीक हम जो है number one Team है हमारा जो बैटसमायन है उड़्ियका बाब राजम number one बैट्समैन है उसके सामने कोई ठीके गया नहीं भारत को हम उसके घर के अंदर आएंगे बहुत बड़ी-बड़ी बाते ही लोग कर चुके हैं अपनी इंटर्वियूस के अंदर पब्लिक इंटर्वियूस होते हैं उसके अंदर लेकिन जब आज इनकी हालत इतनी खराब हो च जित गए देकि इनका रोना ना कभी कम होने वाला नहीं है और खासकर जब भारत की तारीफ करने के बात आती है तो पाकिस्तान का चाहिए बच्चे से लेके बुड़े तक को आप पकड़ लो कभी भारत की तारीफ नहीं करेगा और ये भी बच्चियां है इनके दिमाग के जब क्रिकेट टीम जीती हैं पाकिस्तान कुछ भी अथा काम करता तो कहते हैं अल्ला के मदढ़ी से हमने अच्छा काम किया है इसलाम की जीत हुई है अब इतने बेकूफ और जाहिल को मजाग बनाने के लिए दुनिया कहां पीछे रहने वाले है ना हम पीछे रहने वाले ह पाकिस्तान बिज्टी कराने के लिए पहुंशता है हम करते नहीं है आपका कहना है हमें कमेंट सिक्षन में जुरू बताईएगा मिलते हैं वीडियो के साथ नमस्कार धन्यवाद जहिंजेवारा